Hello friends, आज हम जो Bihar public service commission cut off BPSC 64th prelims exam का जो कट ऑफ का एनालिसिस करने वाले हैं फ्रेंड्स, उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि जो भी हम न्यू न्यू वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन जल्दी से पहुंच जाए फ्रेंड्स। आप जानते हैं कि जो एग्जाम हुआ था 16 DECEMBER 2018 का कट ऑफ, यानी कल एग्जाम हुआ था फ्रेंड्स, तो उसका कट ऑफ कितना जाने वाला है, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है फ्रेंड्स। इससे दो नंबर आगे जा सकता है, दो नंबर पीछे जा सकता है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम जितने भी कमेंट्स आए हैं उसके कमेंट्स के आधार पर हम के पर हमने कट ऑफ निकाला है फ्रेंड्स। तो उस कट ऑफ को ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, और जिन स्टूडेंट्स का नंबर जितना कट ऑफ से हम बता रहे हैं उससे अगर कम है तो आप नेक्स्ट बीपीएससी की तैयारी में लग जाइए, और जिनका कट ऑफ इनसे ऊपर है तो आप मेंस के एग्जाम में लग जाइएगा फ्रेंड्स। तो उससे पहले हमारे चैनल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, हम देखते हैं कि आज जो बीपीएससी का जो कट ऑफ सिक्सटी सिक्सटी फोर्थ परीक्षा का कट ऑफ कितना है, कितना जा सकता है, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, हम cut off of BPSC sixty fourth का जो एग्जाम हुआ था उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। तो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि जो क्वेश्चंस का लेवल था वो ना ही हाई था ना ही लो था, मॉडरेट था क्वेश्चंस आया हुआ था फ्रेंड्स। तो इसमें अगर आप इसमें नेगेटिव मार्क्स कोई था नहीं, तो आप कितने क्वेश्चंस आप राइट करके आए हैं इस पर आप डिपेंड करता है फ्रेंड्स। तो जितने भी नीचे कमेंट्स आए हुए थे पिछले वीडियो में जब हम आंसर्स का एनालिसिस कर रहे थे, तो इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अपने राइट आंसर का जिक्र किया था, राइट आंसर को भेजा था, तो उसके अनुसार हमने कट ऑफ को तैयार किया है फ्रेंड्स। तो उस कट ऑफ जा सकता है यू आर यानी अनरिजर्व के लिए कट ऑफ जा सकता है फ्रेंड्स, अनरिजर्व के लिए कट ऑफ जा सकता है। अगर आपका एक्यूरेट क्वेश्चन एक्यूरेट क्वेश्चन अगर हंड्रेड टू हंड्रेड टू एक सौ दस है तो आपका जो मेंस एग्जाम के लिए आप क्या हो सकते हैं, मेरिट लिस्ट में आ सकते हैं। मेंस एग्जाम के लिए आप मेरिट लिस्ट में आ सकते हैं फ्रेंड्स, यानी हंड्रेड प्लस जिनका नंबर है अनरिजर्व में, उनका मेंस रिजल्ट में उनका सिलेक्शन होने का चांस हंड्रेड परसेंट बनता है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, और देखते हैं ओबीसी का कट ऑफ कितना जा सकता है फ्रेंड्स। ओबीसी का कट ऑफ इसमें कितना जा सकता है ओबीसी का, तो हम ओबीसी का देखते हैं फ्रेंड्स। ओबीसी यानी ओबीसी कैटेगरी में आने वाले स्टूडेंट्स, जो स्टूडेंट्स का नंबर, जिस स्टूडेंट्स का नंबर आपका नाइन्टी सेवन प्लस है, जिस जिन कैंडिडेट का नंबर नाइन्टी सेवन प्लस है उनका हंड्रेड परसेंट मेंस में मेरिट आने का चांस बनता है। ठीक है फ्रेंड्स, और नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो कैटेगरी है जो एससी और एसटी, एससी और एसटी, एससी और एसटी का जो कट ऑफ जा, जा सकता है फ्रेंड्स, जो स्टूडेंट 95 सॉरी हाँ जो सॉरी नौ जो स्टूडेंट 95 प्लस किए हैं, जिन स्टूडेंट्स का जो क्वेश्चंस जो है 95 से अबव है, उनका 100 परसेंट सिलेक्शन हो सकता है फ्रेंड्स। क्योंकि जो क्वेश्चंस का लेवल है, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि जो क्वेश्चंस का लेवल है, ना ही हाई है, ना ही लो है। आप मैथ बहुत ही सिंपल था और इसका साइंस भी बहुत सिंपल था, जो जनरल ऊपर से ऊपर से क्वेश्चंस किया था, लेकिन जो करंट अफेयर्स था वो 2017 का करंट अफेयर्स था फ्रेंड्स। और दो चार एक क्वेश्चन था जो कन्फ्यूजन वाला क्वेश्चन था, वो, वो अब देखते हैं क्या होता है, आगे रिजल्ट आने के बाद मालूम चलेगा फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो अनरिजर्व का जिनका नंबर हंड्रेड प्लस है उनका होने का चांस बनता है फ्रेंड्स। ओबीसी का नाइन्टी सेवन प्लस और एस सी एस टी का नाइन्टी फाइव प्लस। और इसमें जो बहुत सारे कैटेगरी आते हैं, जैसे कि जो डिसेबिलिटी है, जो विकलांग है, उनका कट ऑफ जा सकता है फ्रेंड्स। उसके लिए अलग अलग क्राइटेरिया है, कितना परसेंटेज छूट है उसके अनुसार वो उस पर डिपेंड करता है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं कि अगर आप इतने करके आए हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो सकता है फ्रेंड्स। और आप मेंस की तैयारी करेंगे फ्रेंड्स, मेंस की तैयारी आप आप बहुत ही मेहनत से करेंगे ताकि हम इस एग्ज़ाम को हम क्रैक कर पाएंगे। मेंस में आपको मेंस में आपको क्या क्या सिलेबस है, हम आगे कैसे तैयारी करना है फ्रेंड्स, तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि मेंस के लिए आपका कौन से सब्जेक्ट चूज़ किए हैं, उस सब्जेक्ट के अनुसार आपको कितना पढ़ा घंटा पढ़ाई करना है, उसके बारे में हम डिटेल से आपको वीडियो एक प्रोवाइड करेंगे। तो आप इस चैनल को लाइक, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, ताकि जो भी हम न्यू न्यू वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन जल्दी से पहुंच जाए फ्रेंड्स। अगर कोई क्वेश्चन है, आपको कोई क्वेश्चन से राइज हो रहा है फ्रेंड्स, तो आप नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में आप हमसे डायरेक्ट क्वेश्चन कर सकते हैं फ्रेंड्स, मैं उसका तुरंत ही जवाब देता हूँ फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, इस चैनल पर जो भी हम न्यूज़ देते हैं, जो भी नोटिफिकेशन देते हैं, जो भी हम पढ़ाते हैं, वो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट क्या है, सही है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, इस पर आप विश्वास कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो इसी के लिए हम कट ऑफ से एनालिसिस किए, कट ऑफ से रिलेटेड हमने वीडियो बनाया था। तो आज का ही यही कट ऑफ था फ्रेंड्स। आप भगवान करे आपका सिलेक्शन हो जाए फ्रेंड, सिलेक्शन हो जाए। और इसके लिए आप मेंस के लिए बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड्स। आप आप मेंस के लिए आप तैयारी में लग जाइए, जिनका नंबर इनसे अधिक है। और उन स्टूडेंट्स के लिए हम बोलना चाहेंगे कि उन स्टूडेंट्स जो जिनका इतना सा कम नंबर है, तो आप नेक्स्ट जो एग्जाम है बीपीएससी का उसकी उसकी तैयारी में लग जाइए फ्रेंड्स। क्योंकि जो लगा हुआ है जो लगा हुआ है तैयारी में, उसको आज ना आज ना एक दिन होना ही नहीं है, होना ही है फ्रेंड्स। जो ईमानदारी पूर्वक स्टडी करते हैं उनका होना ही है फ्रेंड्स। आप हम आपसे एक ही आग्रह है कि आप जो बीपीएससी की तैयारी करते हैं तो पूर्णतः आप एनसीईआरटी बुक पे डिपेंड रहें, उसका नोट्स बनाएं और उसके पार्ट वाइज आप उसका स्टडी करें Friends, क्योंकि बीपीएससी से क्वेश्चंस किधर से मेंस में किस क्वेश्चन किधर से कर देगा आप कुछ कहा नहीं जा सकता है, इसलिए आपको हार्ड लेबर करने की जरूरत है Friends. ठीक है Friends, तो जिन जिनका नंबर इससे ऊपर है इनका बेस्ट ऑफ लक, और जिनका नंबर इनसे कम है, इस कट ऑफ से कम है, तो आप नेक्स्ट बीपीएससी का आप तैयारी में लग जाए Friends. ठीक है Friends, तो thanks.